सब्सक्राइब करिए एसार मोटू वर्ल्ड चैनल को और बेल आइकन भी दबाईए ताके मेरी अपकमिंग वीडियो आप सबसे पहले देख पाएं वेलकम बाइक दोस्तों आप देख रहे हैं यह सार मोटू वर्ल्ड और फिर मैं आया हूं एक नई वीडियो के साथ तो मैं आज की इस वीडियो में आप से बात करने वाले हूं अक्सेस 125 जो के इंडिया की बेस्ट सेलिंग 125 सीची स्कूटर है और एक्टिवा 125 के ब्याइस सिक्स मॉडल में आप यह सोचेंगे ब्याइस सिक्स मॉडल में कमपरी ने सिफ एंजिन में चेंज कर आओगा कोई खास चेंज नहीं होंगे लेगिन ऐसा नहीं है हॉंड ने ब रेट्रो मॉर्डन लुक देखने को मिलते हैं काफी अच्छे देखने को मिलते हैं अगर रेर प्रोफाइल देखते हैं तो आपको external fuel tank मिल जाता है जो कि double lit fuel tank कहता है Honda जो कि आपको AXS 125 में नहीं मिलता looks के मामले में मुझे तो एक subjective topic लगाई है कि looks अगर आप देखते हैं तो AXS के looks retro modern looks कह सकते हैं उनको और Activa के जो हैं sharp ag looks है थोड़े elegant looking है Activa overall एक scooter look के हिसाब से मुझे personally AXS का look ज्यादा पसंद आता है आप मुझे comment में बताना है कि आपको कौन सी scooter ज्यादा पसंद है scooters लोग इसलिए लेते हैं और इसलिए पसंद करते हैं कि उसमें practicality और comfort रहता है तो आईए सबसे पहले अपन comfort की बात कर लेता है comfort का अगर मैं difference देखूं तो मुझे personally AXS 125 का comfort ज्यादा अच्छा लगा seat अच्छी लंबी है और cushioning बहुत soft और अच्छी है तो AXS 125 में वैसे तीन लोग नहीं बिठाने चाहिए लेकिन आप बिठा सकते हैं spacious seat है enough room आपको rider और pillion दोनों को मिलेगा और जो एक्टिवर में ने चलाई तो उसमें front headlamp पर बहुत ज़्यादा जटके आ रहाए थे front suspension की वज़े से और एक्टिवर में आप लोगों ने प्रॉब्लम सुनी होगी जो इसका front headlight mask रहता है पूरा वो हिलने लगता है कुछ ताइम बाद तो मुझे लगता एक्टिवर में भी प्रॉब्लम होगी क्योंकि इसका front suspension stiff है और आगे बहुत ज़्यादा जटके feel हो रहे थे दोनों scooters में आपको front telescopic और rear spring loaded hydraulic suspensions मिलते हैं दोनों scooters में comfort मुझे access का ही ज़्यादा पसंदा आया टायर्स की बात करें तो टायर्स आप अगर यहाँ देखते हैं तो आपको front tire 90 by 90 का मिलता है दोनों scooters में और rear tire 90 by 100 का मिलता है दोनों scooters के टायर्स से में front 12 inch का wheel मिलता है और rear 10 inch का wheel मिलता है access की मुझे इसा लगा कि street line stability जादा अच्छी है क्योंकि इसमें wheelbase जो है वो 1250 mm का है जो के बहुत जादा wheelbase है longer wheelbase की वज़े से street line stability अच्छी मिलती है यहाँ सबसे बड़ा difference आपको देखने को मिलेगा handling में वह यह है कि access का जो weight है वो 101 के लो का है और वहीं Activa का जो weight है वो 111 के लो का है अगर आप access चलाएंगे आपको काफी light feel होगी maneuverable feel होगी और initial pickup भी आपको अच्छा मिलेगा और access में mileage भी अच्छा मिलेगा क्योंकि एक lightweight scooter है Activa access से एक चीज में थोड़ी सी आगे है और वो है ground clearance एक्सेस का ground clearance 160 mm का है और वहीं Activa 125 का ground clearance 169 mm का है 9 mm जादा ground clearance की वज़े से थोड़ास आपको फायदा हो सकता है खराब roads तक अगर आप जाते हैं दोनों ही scooters से Activa में आपको जादा फायदा मिलेगा अब आ जाते हैं यहाँ पर engine को compare करने engine आप compare करते हैं तो access 125 में आपको वही पुराना engine मिलता है जो कि BS4 technology पर work करता है और यह engine 8.7 PS की max power produce करता है और 10.2 Nm का max torque produce करता है वहीं Activa का engine देखें तो उसका 8.1 PS की max power produce करता है और 10.3 Nm का max torque produce करता है पावर figures पहले वाली Activa 125 के comparison में BS6 वाली में कम हो गए है थोड़े से तो access 125 यहाँ पे जादा powerful और जादा punchy feel होती है क्योंकि access 125 में तो weight कम है उपर से power जादा है और काफी torquey feel होती है और उपर से lightweight भी यह गाड़ी तो आपको access 125 में acceleration और initial pickup जादा फील होगा Activa के comparison में Activa मुझे slow feel होई engine technologies में Activa यहाँ कई हद तक आगे है access 125 से Activa में आपको silent start system मिलता है जिसमें बटन दबाएंगे उससे महरान हो गया था क्योंकि जब मैंने बटन दबाया तो मुझे direct engine की आवाज आई स्टार्टर की motor घूमने की आवाज आई है नहीं और आपको एक और technology मिलती है कि यह एक्टिवर का engine BS6 है और सबसे शांदार technology आपको यह मिलती है और access में जो क्लेम माइलेज है वो 64 की MPL का है और मेरे फ्रेंड के पास भी access थी मैंने बहुत चलाई यह उस access को तो उसका जो माइलेज वो देती थी वो देती थी 50 तक निकाल देती थी एक्टिवर में तो मैंने आपको बताया silent start system मिलता है लेकिन access मागर आप देखते हैं तो उसमें आपको easy one touch start system मिल जाता है जिसमें आप self more button को दबा कर छोड़ देंगे तो गाड़ी automatically crank हो जाएगी अब बात आती हैं यहाँ पर instrument cluster कि अगर instrument cluster आप compare करते हैं तो मैं यह कहूँगा कि active 125 यहाँ जाधा feature loaded गाड़ी है access 125 के comparison में दोनों में आपको part digital instrument cluster देखने को मिलता है लेकिन active 125 में आपको real time mileage indicator देखने को मिलता है और service reminder clock और यह basic features तो गाड़ी में मिलते हैं वही access में आपको basic features मिलते हैं including आपको speedometer, odometer, fuel gauge यह basic features हो गया और वही trip meter हो गया और जो access में आपको मिल जाता है वह यह है कि आपको oil change interval भी मिल जाता है दोनों scooters में braking अगर compare करूँ तो braking comparable नहीं है मतलब आप braking दोनों की scooter के आपको लगबग लगबग same लगेगी access की मुझे थोड़ी सी braking जाद अच्छी लगी लेकिन access में जब आप front disc दबाते हैं तो थोड़ी सी jitter होती है गाड़ी यानि कि हलक असा front wheel हिलता है लगबग दोनों के brake सेम ही लगे मुझे चलिए practicality के बारे में बात कर लेते हैं दोनों scooters में आपको storage spaces कितनी मिलती है access 125 में आपको front दो hook मिलते है activa 125 में भी आपको front दो hook मिलते है access 125 में आगे एक pocket मिलती है और activa 125 में आगे एक globe box मिलता है दोनों का under seat storage comparable है आप दोनों में medium size half face helmet फुल fit कर सकते हैं easily under seat storage अच्छा लगा access 125 practicality में activa से पीछे चूट जाती है वो इस वाज़े से क्योंके activa में आपको external fuel tank मिलता है इस fuel tank को आप एक ही key slot से खोल सकते हैं जो के आगे आपके साथ ignition key slot होता है access में भी यह same feature आपको मिलता है लेकिन उसमें fuel tank जो है वो seat के नीचे ही है activea 125 यहाँ पर मुझे जादा इसलिए पसंदा ही क्योंकि उसकी build quality हो काफी solid build quality है यानि कि आप हाथ लगाएंगे तो आपको लगेगा हाँ एक भारी भरकम गारी है तो build quality all metal की used है वहाँ पर activea 125 में और महीं access 125 में metal parts का कम यूज करा है करा है body में लेकिन metal का कम यूज है access 125 को lightweight बनाने के लिए company ने करा है fiber quality में बुरी नहीं कह सकता access की बहुत अच्छी fiber quality है और मुझे काफी अच्छी लगी वो अब आपन देखते हैं कि access 125 जादा अच्छी है या activea 125 access 125 के top model और access 125 के top model और access 125 के top model की अगर price compare करते हैं इसे मैं मान सकता हूँ वो इसलिए जादा है क्योंकि उसमें fuel injection system used है activea में जो कि जादा costly होता है और bs6 engine भी company ने करा है तो उसमें भी थोड़ी सी cost होती है engine को change करने में अब अगर technically देखा जाए तो activea 125 जादा अच्छी है लेकिन अगर practically देखा जाए तो access 125 जादा अच्छी है access 125 इसलिए अच्छी है तो वो best selling scooter में आती है उस पर लोगों का एक trust बना हुआ है गाड़ी पर और trust की वज़े से और mileage भी अच्छा देती है और सस्ती cost में अच्छा mileage दे देती है और उपर से चलाने में काफी fun to ride feel होती है मुझे access 125 आटिवा 125 वो ही एक typical scooter feeling देती है लेकिन access 125 काफी fun to ride है और comfort level का सबसे बड़ा difference यही है कि access में आपको comfort अच्छा मिलता है suspension जो है वो soft है road undulations easy absorb कर लेंगे scooter इंसन डेली उसके लिए लेता है तो उसमें उसे comfort चाहिए रहता है comfort के मामले में access 125 अच्छी है बाकि आप देख सकते हैं कि आपको कौन सी scooter पसंद आई है मेरे comparison को देख कर और हो सकता है आपके confusion सभी दूर हो गए होंगा और मैंने required details पूरी यह अगर कर लिए होंगे तो दोस्तों आज की वीडियो बस इतना ही अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा वीडियो को लाइक करें बिना ना जाए अग्स वाचिन देख वाचिंग तिल देन विट विट वाचिंग नेक्स अपक्कमी इंटर्सी वीडियो